भारत की महान पौरानी कथाओं का संगर सब्स्क्राइब करें भक्ती कथा जब तब व्रत मैं यहां मूख दर्शक बनने नहीं आया अब तु असुर जाती को न्याय दिलाने आया हूँ किन्तु आपके न्याय मांगने का धंग उचित नहीं है शुकर देव उचित अनुचित की परिभाशा में पढ़ने का इच्छुक मैं नहीं शिवशंकर आप असुरों के अराध्य हैं किन्तु आपने भी असुरों पर हुए अन्याय के विरुद्ध कुछ भी नहीं किया शान्त हो जाए शुकर देव इस महासमेलन को विवाद का मंच न बनाएं जब तप व्रत जैसी कल्यान कारी भावना पर विवाद अनुचित है सर्वप्रथम इस पर चर्चा पूर्ण हो जाने दें उसके पश्चात हम आपके प्रस्तावों पर अवश्य विचार करेंगे विचार अभी और इसी समय करें श्री विश्णू जर्वप्रथम असुरों को उनका सम्मान और अधिकार दें तप श्चात चर्चा प्रारंभ करें अर्थात आप ये महासमेलन प्रारंभ होने देने के इच्छुक नहीं है इस व्यर्थ वाद विवाद का परिणाम आपके हित में शुब नहीं होगा आपको ये वाद विवाद शोभा नहीं देता है शुक्र देव हम आपको विश्वास दिलाते हैं कि आपके समर्थन और स्विकरति के बिना हम कोई निरणय नहीं करेंगे मुझे आप पर तनिक भी विश्वास नहीं है चल से असुर सेनापती राहू का शीश काटने वाले मोहिनी रूप धारल कर असुरों के साथ पक्षपात करने वाले श्री विश्लू से मैं भली भाती परिचित हूँ मुझे ग्यात है असुरों के प्रती आप सब के मन में तनिक भी सहानुभूती नहीं है आप महा सम्मेलन में भी छल बाल पूरवक अपनी अपनी बात मनवाने पर तुले है अपनी बात के स्विकृति प्राप्त किये बिना मैं नहीं बैठूंगा मैं विरोद करता रहूंगा करता रहूंगा ब्रह्माजी देवाधिदेव शिवशंकर इस विवाध को यहीं समाप्त कर देना उचित होगा अन्यथा इस महा सम्मेलन का उद्देश ही समाप्त हो जाएगा हम आप से पोड़ सहमत है जगदीश्वर जगत पालक्ष्री विश्णू आप इस महा सम्मेलन के अधिश्ठाता है इस विवाध के अंत का उपाय करने का आपको पूर्ण अधिकार है शुक्र देव हम अंतीम बार आप से अनुरोध करते हैं कि आप असुरों के विशय में अनावश्यक विवाध उत्पन्न न करें सम्मेलन का उद्देश्य पूर्ण होने दें मैंने निश्चे कर लिया है व्यकुंठ पती असुरों को न्याय दिलाए बिना मैं नहीं बाठूंगा नहीं बाठूंगा नहीं बाठूंगा ऐसी स्थिती में आप अपने अनुचित हट का परिडाम भोगने के लिए प्रस्तूत हो जाएं मैं विश्नु भोशना करता हूं कि शुक्रदेव के शरीर में स्थित देवत्व मात्र उनके ग्रहन अक्षत्र भाग में सीमित हो जाएं दैत्यों के पक्षापती रूप शुक्रदेव के शरीर से भिन्द होकर शुक्राचार्य के रूप में स्थापित हो जो की दैत्य गुरू के रूप में प्रसिद्ध होगा प्रसिंद दुक्राण के रूप में प्रसिद्ध रूप के रूप में प्रसिद्ध रूप अक्राव जाएं आपको इस महां सम्मेलन से पहिश्कृत किया जाता है शुक्राचार्य शुक्राचार्य मैं तरह भूंड्रीजिन प्रेमा विश्नु महेष्च और समस्त देवतागर्ण सुनने मैं अपने इस घोर अपमान का प्रतिशोद अवश्य लूँगा मैं देत्यों को इतना शक्तिशाली बनाऊंगा जिवे आपके जब तब और भ्रत की समस्त योजनाओं को बस्त कर सके श्री हरी विष्णु द्वारा फैकुल्ट और देव लोकों से बहिश्कृत शुक्राचारे के विरोधात्मक सुरूप का प्रभाव त्रिदेवू पर किंचित मात्र भी न पढ़ा महा सम्मेलन का कारे आगे बढ़ाते हुए जगदीश्वर श्री हरी विष्णु ने जब तब व्रत की महान महिमा से जन जन को लाब कहुचाने के लिए विचार विमर्ष का प्रारंभ गिया इसी समय जारू बाल रिशी जब तब व्रत और श्री हरी के महिमा का गुणगान करते हुए जो ही वैकुंट के मुख्य द्वार पर पहुचे उसे समय वैकुंट के द्वार पालों ने उन्हें भीतर प्रवेश करने से रोख दिया ठर ये अथिति पत्रेगा में आप 4 बाल योगियों के नाम नहीं है आप है चारो इस महा समिलन में अमंधृत नहीं है आप व्यकुंट में प्रवेश्णा करें प्रियज्य प्रियविज्य हूं चारों ही जग्दीश्वर श्री वश्णों के अंशावतार हैं इस संसार का हर जीव जगदीश्वर भगवान स्री विश्णु का ही अंशावतार है किन्तु जिस उद्देश से यह सम्मेलन आयोजित किया गया है उसी जब तप और व्रत की महिमा का गुंगान करने के लिए ही प्रभू ने हमें प्रकट किया था किन्तु महा सम्मेलन में जब तप और व्रत की महिमा का गुंगान नहीं अपितु नियम आदी निर्धारित के जा रहे हैं वहां आपका क्या कार्य है हमारा कार्य में ग्यात है आप दोनों हमारा मार्गिनों के महा सम्मेलन में हमारा शीक्र पहुशना अत्यांत आवश्यक है ये असंभव है हम आपको भीतर जाने की आग्या नहीं देंगे जय विजय तुम दोनों अनुचित कार्य कर रहे हो हम दोनों शिरे विश्णु के द्वारपल है अचित अनुचित को भलिभाती जानते है जय विजय तुम में हट के साथ साथ अहमकार भी प्रविश कर गया है बाल योगियों हमारे विकार को ढूंड़ने का दुस्साहस ना करो एस स्थान से शेगर हट जाओ नहीं तुम हमें शक्ति का प्रयोग करने पर विवश्च कर रहे हो अहंकार पुर्ण भाशा बोलकर तुम दोनों ने हमारा अपमान किया है हम तुमें शाप देते हैं होगे तखा हर यूग में जगदीश्वर भगवान श्री मिश्टू के अवतारों द्वारा मिलत्यू को प्राफ्त होगे हमें श्मा तर्दे अग्याद के बूल नहीं बाल योगिों हमें श्मा कर दे हमें श्मा कर दे जैवीजय हम दिया हुआ शाप लटा नहीं सकते तुम्हें अपने पाप का फल भोगना ही होगा जय विजय अब पशातप से कोई लाद नहीं हमने विधी के विधानों के संकेतों का ही पानन किया है अब नमो बगवते वासुदेवाय ओ नमो बगवते वासुदेवाय ओम नमो बगवते वासुदेवाय ओम नमो भगवते वासुदेवाई स्रिष्टी के स्रीजनहार स्रिष्टी के पालक स्रिष्टी के संघारक तथा महासम्मेरन में उपस्ति सबी गड़मान्य अतितियों को हमारा प्रणाम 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 जगदीश्वर भगवान श्रीविष्णू हम चारों इस समय महासम्मेलन सभागरह में ख्रमाभाव के साथ उपस्तित हुए हैं बैकुण्ट के द्वार पाल जय विजय के अहंकारिक हस्तक शेप के कारण हम सबने उन्हें हर यूग में असूर रूप में जन्म लेने का शाथ दिया है आपने कुछ अनुचित नहीं किया है बाल योगियों हम त्रिदेवों को इस बात का ज्ञान है कि सत्युग त्रेता युग और द्वापर युग में जब धर्म के उत्थान और मानावता के कल्यान के लिए हम अवतार धारण करेंगे तब बैकुंट लोग से पतित यही जैविजय ही हमारे सम्मुक असूर बनकर शत्रू रूप पे खड़े होंगे आपने जैविजय को शाप देकर भविश्य की संभावनाव को स्पष्ट कर दिया है वालियोग्यों आप चारों जब तब और व्रत की महिमा के सूत्रधार हैं आपके द्वारा जो कारे होगा उससे संसार का कल्यान ही होगा हम तो मात्र करता है भोलेनात कारण तो कोई और है उस कारण ने करता को अपने योग्य समझ कर ही भविश्य की घटनाओं का संकेत दिया है जगदीश्वर भगवान श्री विष्णु को हम सभी अपना आराध्य मानते हैं मैं सूर्य ग्रहों का आधिपती होने के नाते ये घोशना करता हूं कि हम सातों ग्रह जप तप और व्रत द्वारा ब्रह्मा विष्णु महेश तथा सरस्वती लक्ष्मी पार्वती इन त्रीदेव्यों की आराध्या करने वालों की सदा साहता करेंगे ग्रह पती सूर्य देव मैं आपके प्रस्ताव से सहमत नहीं हूं आप अपने इच्छा और निर्णे मानने के लिए मुझे शनी देव को दिवश नहीं कर सकते मैं स्वयम शक्ति शाली आईवं तजिस्वी हूं मेरा अपना स्तित्व आईवं महत्व है पुत्र शनी देव हमें शक्ति तेज और महत्व है ब्रह्मा विश्नु महेश की क्रपा से ही प्राप्त हुआ है में ब्रह्मा का दास बनने का इच्छुक हूं ना विश्नु का बगवान शेव के प्रती मेरे मन में अधर है किन्तु वही तक जहां तक मेरे स्वाब इमान को ठेस ना पहुंचे शनी देव पुद्ते जितना हो ग्रहपती सूर्य देव सब कोई सुने जो जीव इंत्री देवों से निराज होकर मेरी पूजा राधना तथा जब तब करेगा उसे मैं शनी देव इच्छुक्फल अवश्च परदान करूँगा शान्त रहे शनी देव आपको अपना विरोध प्रकट करने का पुर्ण अधिकार है किन्तु आपको अपने पिता सुर्य देव के सम्मान का भी ध्यान रखना उचित होगा पिता तो आज इस मंच पर इनके पिता होने की परिभाशा भी सुन लिजिए इस शनी का दुर्भाग यही है किसके पिता सुर्य देव है पुत्र शनी सत्य को सुनकर आहत नहों सुर्य देव यह कटू सत्य है कि मेरे पिता ने एक शण भी मेरी और स्ने भाव से नहीं देखा मुझे ग्यात नहीं कि पिता का प्रेम क्या होता है मेरी मात अच्छाय का सदा सदा अपमान किया पुत्र शनीदेव क्या तुम हमारे साथ ही साथ ब्रह्मा विश्णु बहेश का भी आप पान करने की इच्छुखो मेरे मन में आपके समान ही इनके प्रती कोई आधर नहीं इन सबने भी आभी के समान सदा मेरे उपैक्षा की है सदा मुझे अशुब और नीच ग्रह समझा है इनों ने तुम भयानत भूल कर रहे हो पुत्र यह भूल है अथ्वा नहीं इसका निर्णे तो समय करेगा सूर्यदेव केंटू अब मैं आप लोगों के साथ कदा भी नहीं रहूंगा पुत्र शनी हो सूर्यदेव हां अब मैं मानवो दानवो और देलताओं को भी अपनी शक्ति का परिजय दूंगा अपने तेज के सम्मुक सबको छुका कर रख दूंगा मैं शनी हूं शनी पुत्र शनी झाल